सोलन सदर्विधान सबासीग में इस बार भाजपा में भी टिकेट को लेकर दावेदारी सामने आने लगी है वालमिक की समा से संबंध रखने वाले सुरेंदर टॉक ने भी आज मीरिया के सामने अपनी दावेदारी पेश की है उनका कहना है कि वहों पिछले 15-16 वर्ष्यों से भाजपा के साथ जुड़े हुए है और वालमिक की समा से संबंध अपनी दावेदारी ठोखना चाहते है उन्होंने कहा कि पिछले कई चुनों से वे भाजपा से टिकेट मांगते आए है लेकिन हाई कमान ने उनके नाम पर विचार नहीं किया है उन्होंने कहा कि वे पार्टी के सच्चे कारे करता है यदि और किसी को भी पार्टी से टिकेट मिलेगा तो वहों उनका साथ देने के लिए तया है उन्होंने कहा कि जी मेरा नाम सुरेंदर टाक है और मैं सोलन शहर का ही रहने वाला हूँ मेरा जो गाओं छेतर पड़ता है वाड नमबर 7 अदशनगर धोबीगाट सोलन मैं पिछले 15-16 साल से मैं भाटी जन्ता पाटी के साथ जुड़ा हूँ और मैं सोलन विधानसवाच छेतर से अपनी विधायक पड़ के लिए एक दावेदारी दे रहा हूँ सोलन से अन्सी चाती से समंद रखता हूँ बालमी की वर्ग से और सोलन का स्थाने निवासी हूँ क्या मुद्दे की तो ऐसे बात है कि टिकट का टिकट की तो ये बात है कि टिकट आदमी को उसके य०्ड के इसाफ़ से टिकट मिलना चाहिए सब्सक्राइब सक्राइब सक्राइब बूत अधक्ष भी रहा हूँ, बिलकुल अगर पार्टी उन्हें टिकट देती है तो हम उनके कंदे से कंदा लगा के साथ देंगे, ऐसा कुछ नहीं है पार्टी, जिसको भी टिकट दे हम उसके साथ हैं, मेरा फर्ज सिर्फ आवेदन देना है वालमी की समय से तरसे इंभार्टी भी इस सक्रिया दिख रहे हैं? कभी देखानी ऐसे, तो बाकी ऐसा कुछ नहीं है, वो भी बड़े भाई हैं, दावेदारी धे हैं, उनको टिकट मिलता हम उनके साथ हैं, टिकट किसी को भी मिले हम उसके साथ हैं